दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Paper plate machine चलाते वक्त में पेपर मेरा जो है प्लेट जो बनता है तो डाई में क्यों चिपका रह जाता है, क्योंकि हर नए बंदे के साथ में प्रॉब्लम होता है और छोटी-छोटी बेसिक बातें उनको नहीं पता होता है। इसलिए ये हम वीडियो बनाते हैं ताकि नए बंदों को सपोर्ट मिल सके और नए बंदे अपना काम अच्छे से कर सके। तो आज का टॉपिक में हम बात करेंगे कि Paper plate जो है मेरा प्लेट बनने के बाद डाई में ही चिपका रह जाता है। उस पर हम कई वीडियो पीछे दे चुके हैं, लेकिन फिर भी जितना भी हमें पता होता है हम चाहते हैं कि हम लोगों तक ये जानकारी पहुंचाएं ताकि वो भी अपने काम को अच्छे से कर सकें। क्योंकि जितनी तेज़ी से इस बिज़नेस को लोग लगा रहे हैं, जितनी तेज़ी से इस बिज़नेस को लोग कर रहे हैं, उतनी तेज़ी से लोग बर्बाद भी हो रहे हैं। और बर्बाद होने का कारण यही है, छोटी-छोटी जो प्रॉब्लम होती है, जो बेसिक जानकारी होती है, उनको नहीं पता होता है और जब भी लोग परेशान होते हैं। तो आज हम आप सबको यही बताएंगे कि पेपर जो है प्लेट कटने के बाद डाई में क्यों चिपका रह जाता है और उसको कैसे ठीक किया जाएगा। बहुत सारी जानकारी हम दे चुके हैं, अगर वो भी आप चेक करना चाहें तो मेरे SSM Guru channel पे आपको मिल जाएगा वीडियो। और आज जो हम बताएंगे एक उसी से जुड़ी ये भी प्रॉब्लम है, ये भी आप करके देख सकते हैं अगर आपका चिपक रहा हो तो। तो जैसे कि मेरे मशीन में जो पंखा लगा होता है जिसके वजह से पीस बाहर फेंकता है, तो उसके पीछे है जो चिपकने का कारण होता है वो स्प्रिंग भी होता है और भी कई तरह का होता है, वो हम बता चुके हैं पिछली वीडियो में। और इसमें हम बताएं कि फिर भी अगर ठीक ना हुआ हो तो पंखे के प्रॉब्लम की वजह से जो हम पंखा लगा रखे मशीन में, जो ब्लोवर होता है जिससे हवा देता है उसी से प्लेट बाहर फेंकता है, तो उसमें भी प्रॉब्लम होने की वजह से प्लेट अपना डाई में चिपका रह जाता है या दोना जो भी हो बनता है तो वो चिपका रह जाता है। यदि पंखे का हवा सीधा डाई के ऊपर नहीं जाता है तो वो जो है वो आपका चिपका रह जाएगा, क्योंकि जब डाई ऊपर को उठता है तो प्लेट ज़्यादा हीट होने की वजह से डाई प्लेट को ऊपर चिपका लेता है। और यदि पंखे का हवा जो होता है वो ऊपर वाली डाई के किनारे पर अगर लगता है तो वो आसानी से प्लेट छूट जाता है और वो फिर बाहर को निकल जाता है। और यदि हवा नहीं लगता है तो वो चिपका रह जाता है, क्योंकि हवा जो है वो नीचे रह जाता है, डाई ऊपर उठ जाता है, तो इसलिए नहीं हो पाता है। तो उसको आपको ठीक करना होगा। ठीक कैसे करना होगा, जिस पत्ती में पंखे को टाइट किया होता है उस पत्ती को आपको प्लास से, हम आपको दिखा देते हैं कि कैसे करना है, क्योंकि फिर बाद में आपको परेशानी होगा। जिस पत्ती में पंखा लगा होता है वो हल्का सा पतला होता है, उसको आप अगर यदि दबाव डालेंगे तो वो जैसे आप घुमाएंगे वैसे घूम जाएगा। उसको प्लास से पकड़ के आपको थोड़ा सा ऊपर की ओर कर देना है, पंखे की पत्ती ऊपर की ओर करने से जो हवा है वो सीधा आपको जाएगा डाई के ऊपर। अगर डाई के ऊपर जाता है उसका हवा तो आपका जो प्लेट है वो सीधा बाहर फेंकेगा, क्योंकि जब तक डाई में हवा लगेगा नहीं, प्लेट चिपके हुआ जो जो प्लेट चिपका हुआ वो छूटेगा कैसे, और जब हवा लगेगा तो ही छूट के वो बाहर फेंकेगा। तो ये पंखे की वजह से भी बहुत प्रॉब्लम होता है लोगों को। पंखे का भी सेटिंग करना चाहे, पंखे का भी सेटिंग करना चाहिए और वो भी समझ होना चाहिए कि मेरा जो हवा है वो कहाँ जा रहा है और कहाँ तक जाना चाहिए, क्योंकि जब तक हवा नहीं लगेगा तब तक वो बाहर नहीं फेंकेगा। मशीन में जो ब्लोवर लगा होता है पंखा, उसका काम होता है हवा देना, और हवा देने का कारण क्या है, हवा क्यों देगा वो, ताकि मेरा पीस बाहर निकलेगा, इसलिए मशीन में ब्लोवर लगाया जाता है। तो जब भी प्रॉब्लम हो तो आप इस पे ज़रूर ध्यान दें, क्योंकि इसकी वजह से भी दिक्कत आती है। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। और हम आपको ऐसे ही बहुत सारे वीडियो देने वाले हैं, तो वीडियो पे बने रहें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।